आप अभी देख रही हैं, तीन साल में जितने भी बाई एलक्शन हुआ हैं, जितने पंचायत राज के एलक्शन हुआ हैं, नगरपाली काओं के इलक्शन हुआ हैं, सब में कोंग्रेस जीटी है, महेंगाई से और कूप प्रशाशन से और जो वादा खिलाफी मोधी सरकार ने से हैं, हशोगेलोच सरकार के, पर पिछले 20 से 25 साल के समय में अगर देखा जाए, तो कॉंग्रेस कभी भी रिपीट नहीं कर पा रही हैं, अप आश्वस्त है सर, इस बाद को लेगे, आप अभी देख रही हैं, जितने भी बाई एलक्शन हुआ हैं, जितने पंचायत राज के इलक्शन हुए हैं, नगरपाली काओं के इलक्शन हुए हैं, सब में कॉंग्रेस जीटी है, जनता जो है, आज हमारे साथ है, तो इसलिए जनता रिपीट करना चाहती है, क्योंकि महंगाई से, और जो वादा खिलाफी मोधी सरकार ने किये, उसे जनता नाराज है, और हम तो कुछ न कुछ तो कही है, यह बता दे हैं कि उनके टाइम पर क्या उपलब्दिया नहीं, कोई उपलब्दिया नहीं, यह बताएं आप, विशम परिस्टितियों में महामारी के दोरान भी आर्थिक संकट कितना था रास्तन सरकार पर, लेकिन जो काम, जो घोशना है की, उससे भी ज्यादा काम जो है, आज राजस्तार में हो रहा है, धारिवाल जी विबक्षी बात छोड़ी है, यह बताएं कि कॉंग्रेस की सरकार के तीन या चार उपलब्दियां आप अगर गिनवा सकें, कारेकाल में देखीजी आप, सारी टेरंजी भी होगना, बड़ी सब योजना है, क्या लगता है कि जो गुडबाजी देखी गई पिछले साल, उसको आप मानेंगे की थी गुडबाजी, जो गुडबाजी पिछले साल देखी गई, क्या लगता है, खता मोचुकी है, खता मोचुकी है, तो दो साल में और जादा, अब गुडबाजी सारी की सार कर लेते हैं पूरे विपक्ष को पर जिस तरह का जमीनी स्थर पर डिवेलिप्मेंट होना चाहिए था क्या आपको लगता है वो हुआ है यह कहीं ना कहीं ज्यादा हुआ हाँ जो प्रोमिशनेस नहीं थे जंता के साथ में उससे भी ज्यादा काम करके दिखाये जा रहा है हुआ है AIMे ज्सक्राइब करता है जुआ है Ł送प